हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने सिलेक्शन सॉर्ट के बारे में देखा। इस वीडियो में हम एक नया सॉर्टिंग algorithm देखने वाले हैं जिसका नाम है insertion sort. ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। insertion sort का कंसेप्ट क्या है कि हम क्या करेंगे, दो डिफरेंट कंसेप्चुअल पार्ट करेंगे एक एरे का। एक पार्ट होगा उसमें सॉर्टेड पार्ट, एक होगा अनसॉर्टेड पार्ट। हम हर एक आइटरेशन में अनसॉर्टेड पार्ट से एक एलिमेंट उठाएंगे। Okay, will pick one element from the unsorted part और उसको हम सॉर्टेड पार्ट के करेक्ट पोजीशन में इंसर्ट करेंगे। ओके, तो जैसे हम बोलते थे कि ओ ऑफ एन टाइम लगता है हमको एक एलिमेंट को सॉर्टेड पार्ट में इंसर्ट करने के लिए एरे के, वो जो सॉर्टेड इंसर्शन होता है वो हम पूरे एन एलिमेंट्स के लिए इसमें करने वाले हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा अनसॉर्टेड एरे जिसको हमको सॉर्ट करना है। तो अभी हमारा अनसॉर्टेड पार्ट है ये और हमारा अनसॉर्टेड पार्ट है ये। अब हम एक एक एलिमेंट को इस पार्ट से उठाएंगे। ओके, जब हम इस एलिमेंट को उठाएंगे तो यहाँ पे एक ब्लॉक सा क्रिएट हो जाएगा, यहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी। अब हम इसके बाद वाले एलिमेंट्स को तब तक यहाँ पे पुश करेंगे जब तक इधर हम एरे के स्टार्टिंग पॉइंट तक नहीं पहुँच जाते या फिर हमको कोई एलिमेंट ऐसा नहीं मिल जाता जो उससे छोटा हो, या फिर मतलब हमको उसकी करेक्ट पोजीशन नहीं मिल जाती। तो example के थ्रू देखेंगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा। तो ये हमारा अभी पार्ट है सॉर्टेड एरे का। ओके, फर्स्ट एलिमेंट, एक एलिमेंट हमेशा सॉर्टेड होगा तो हम इसको सॉर्ट नहीं करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट एलिमेंट से। फर्स्ट एलिमेंट में हमको कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सेकेंड एलिमेंट हमने टू ले लिया, यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट। अब हम क्या करेंगे, इसके पहले से स्टार्ट करेंगे देखना। अब हम चेक करेंगे कि सिक्स ये टू से बड़ा है, तो इसका मतलब है कि सिक्स की पोजीशन टू के बाद आने वाली है। तो हम सिक्स को यहाँ पे मूव कर लेंगे और फिर यहाँ पे चेक करेंगे कि कौन सा एलिमेंट आना चाहिए। ओके, तो जब हम यहाँ पे आ जाएंगे, इस, इस पोजीशन पे आ जाएंगे, तो हमको रियलाइज़ होगा कि हम एरे के स्टार्टिंग इंडेक्स पे आ गए या फिर जीरोथ इंडेक्स पे आ गए, इसके पहले कोई एलिमेंट नहीं है, तो ये हमारी टू की करेक्ट पोजीशन हो गई। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा टू और यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, तो हमारा एरे कुछ ऐसे दिखने लग जाएगा। ओके, अब हमारी वैकेंसी क्रिएट होगी थ्री के लिए। ओके, अब हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या सिक्स थ्री से बड़ा है, हाँ, तो हम सिक्स को शिफ्ट कर देंगे इस पोजीशन में, इस वैकेंसी में, तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स। ओके, अब भाई हम इस इंडेक्स पे हैं। अब हम देखेंगे क्या टू थ्री से बड़ा है, नहीं, इसका मतलब है कि ये हमारी करेक्ट पोजीशन हो गई है थ्री की, तो हम यहाँ पे थ्री को इंसर्ट कर देंगे और हमारा सॉर्टेड एरे कुछ ऐसे हो जाएगा। फिर हमारी यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो गई, उस वैकेंसी में हमारा एलिमेंट था वन। अब हम चेक करेंगे क्या सिक्स वन से बड़ा है, यस, तो हम शिफ्ट करेंगे और सिक्स को यहाँ, सिक्स यहाँ पर आ जाएगा और हम इस इंडेक्स पे आ जाएंगे। ओके, अब हम चेक करेंगे या थ्री सिक्स से बड़ा है, सॉरी थ्री वन से बड़ा है, हाँ, तो हम फिर से शिफ्ट करेंगे और एक इंडेक्स पीछे आ जाएंगे।
उसके बाद हम देखेंगे कि क्या टू थ्री वन से बड़ा है? हाँ तो हम फिर से टू को भी शिफ्ट कर देंगे। अब हम यहाँ पे आ गए। अब हम देखेंगे कि ये तो हमारा एरे का जीरो इंडेक्स आ गया तो हम वन को यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे और हमारा एरे कुछ ऐसा बन जाएगा। ओके, अब हमारी जो वैकेंसी क्रिएट हुई है वो है सेवन की। तो अब हम चेक करेंगे क्या सिक्स सेवन से बड़ा है? नहीं, तो हम जिस इंडेक्स पे है वहाँ पे सेवन को इंसर्ट कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा सेवन आ जाएगा और ये हमारा सॉर्टेड पार्ट बन जाएगा। अब यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी एक। अब हम चेक करेंगे कि क्या सेवन फोर से बड़ा है? हाँ, तो हम शिफ्ट करेंगे और हम इस इंडेक्स पे आ जाएंगे। फिर देखेंगे हम क्या सिक्स फोर से बड़ा है? हाँ, तो हम शिफ्ट कर देंगे। फिर से हम देखेंगे कि क्या थ्री फोर से बड़ा है? नहीं, तो हमारा अभी हम इस इंडेक्स पे थे, हम इस इंडेक्स पे फोर को ऐड कर देंगे। ओके, तो हमारा एरे कुछ ऐसे हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा पूरा एरे सॉर्ट हो चुका है अब। तो इस फंक्शन की कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? हमने देखा था कि ओ ऑफ एन टाइम लगता है एक सॉर्टेड एरे में एलिमेंट को इंसर्ट करने में, राइट, क्योंकि हमको मैक्सिमम एन एलिमेंट्स ट्रैवर्स करने पड़ सकते हैं। जैसे कि हमने वन के केस में किया था, वन ने हम वन को हमने यहाँ से उठाया था और फर्स्ट इंडेक्स तक हम लेके गए थे। तो अगर हर एक एलिमेंट को जीरोथ इंडेक्स तक हमको लेके जाना पड़ रहा है तो फिर उस केस में हमारे पास वर्स्ट केस time complexity आएगी। ओके, तो हमारी वर्स्ट केस आएगी इस केस में। अगर हम यहाँ पे फाइव ले रहे हैं तो हम फाइव को पहले यहाँ पे शिफ्ट करेंगे, सिक्स को यहाँ पे करेंगे। जब हम फोर को लेके जाए तो फोर को भी हम जीरोथ इंडेक्स तक लेके जाएंगे। उसके बाद थ्री के लिए जब हम करेंगे फिर से हमको थ्री को जीरोथ इंडेक्स तक लेके जाना पड़ेगा, फिर टू को जीरोथ इंडेक्स तक लेके जाना पड़ेगा, और ऐसे करके फाइव के लिए हमको एक एक ऑपरेशन करना पड़ेगा, फिर फोर के लिए हमको दो शिफ्ट करने पड़ेंगे या फिर दो ऑपरेशन करने पड़ेंगे। ओके, थ्री के लिए हमको तीन ऑपरेशन करने पड़ेंगे, टू के लिए हमको फोर ऑपरेशन करने पड़ेंगे। ऐसे हम करते रहेंगे तो हमको टोटल अगर हमारे एन एलिमेंट्स हैं, ओके, तो हमको एन माइनस वन तक ऑपरेशन करने पड़ेंगे और हमारा कॉस्ट हो जाएगा वर्स्ट केस में इस सब का समेशन, जो कि हमने देखा था आता है O of N square. Okay, ये हमने बबल सॉर्ट में और सिलेक्शन सॉर्ट दोनों में भी देखा है ये ओ ऑफ एन स्क्वायर कैसे आता है। और बेस्ट केस हो जाएगी जब हमको कोई शिफ्ट नहीं करना पड़ेगा। ओके, तो बेस्ट केस हमारी time complexity इसकी आ जाएगी ओ ऑफ एन। ओके, क्योंकि हम बस हर एक एलिमेंट पे जाएंगे, कोई ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करेंगे, तो यहाँ पे हमको एक ऑपरेशन चेक मतलब चेक करने का एक ऑपरेशन करना पड़ेगा। ओके, सेकंड केस में थ्री के लिए भी हमको बस एक ही ऑपरेशन चेक करना करना पड़ेगा। थर्ड केस में भी एक, ओ सॉरी, यहाँ पे भी एक होगा, यहाँ पे भी एक ऑपरेशन होगा। ऐसे हम N minus one time operation perform करेंगे, जो हमारी time complexity हो जाएगी ओ ऑफ एन। ओके, चलिए देखते हैं कि insertion sort का कोड कैसे होगा।
तो मैंने यहाँ पे कोड स्निपेट लिया है हमारे पिछले कुछ कोड से। इसमें हमने एक एरे लिया है जो अनसॉर्टेड है, एन उसकी साइज़ डिनोट कर रहा है और यहाँ पे हम एरे प्रिंट कर रहे हैं। यहाँ से हम फंक्शन कॉल करेंगे सिलेक्शन, सॉरी यहाँ से हम फंक्शन कॉल करेंगे insertion sort. फर्स्ट हम उसमें पास करेंगे आर्गूमेंट एरे और second array size. Okay, function कुछ रिटर्न नहीं करेगा इसलिए एक वॉइड फंक्शन होगा। फर्स्ट आर्गूमेंट होगा हमारा एरे और सेकंड आर्गूमेंट होगा एरे साइज एन। ओके, तो जैसे हमने बोला था कि एक एलिमेंट के लिए हमको चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो हमेशा सॉर्टेड होगा। आई डिनोट कर रहा है हमारे सॉर्टेड एरे का पार्ट, तो आई इक्वल टू वन से हम स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारा जीरो इंडेक्स सॉर्टेड है, एक एलिमेंट हमेशा सॉर्टेड होता है। ओके, हम एन तक जाएंगे। फर्स्ट एलिमेंट को आई डिनोट कर रहा है कि कौन सा एलिमेंट हम हमारे सॉर्टेड पार्ट में इंसर्ट करने का ट्राई कर रहे हैं। ओके, और जे ये डिनोट कर रहा है कि कौन से इंडेक्स पे अभी हम चेक कर रहे हैं कि सॉर्टेड सॉर्टेड एलिमेंट कहाँ पर आ सकता है। ओके, तो जे हम आई से चेक करेंगे, हम वन तक चेक करेंगे क्योंकि अगर जे ज़ीरो हो गया तो वहाँ पे हमको पक्का पता है कि जे उस इंडेक्स पे आने ही वाला है। ओके, अब हम यहाँ पे देखेंगे कि if array J minus one, तो इसके पहले वाला जो एलिमेंट था वो अगर बड़ा है हमारे टेम्प्रेरी एलिमेंट से। ओके, तो पहले हमको इस वैल्यू को जो एरे आयत इंडेक्स पे जो एलिमेंट है उसको एक टेम्प्रेरी वैल्यू में स्टोर करना होगा। ओके, और अगर टेम्प्रेरी इंडेक्स के पहले वाला एलिमेंट इससे बड़ा है, ओके, तो हम पहले वाले एलिमेंट को इस पोजीशन पे ला लेंगे। Okay, array J equal to array J minus one. और अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है, इसका मतलब है हमको करेक्ट स्पॉट मिल गया है जहाँ पे हमको एलिमेंट को इंसर्ट करना है, तो हम ब्रेक कर देंगे। ओके, तो अभी जब ये ब्रेक होगा तो आइदर जे की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है जो उस केस में होगी जहाँ पे हमारा एरे स्टार्ट हो रहा है, या फिर जे की वैल्यू वो होगी जहाँ पर हमारा एलिमेंट इंसर्ट होना चाहिए। इसका मतलब है कि इसके पहले वाले एलिमेंट इससे छोटा है, राइट। तो हम जे के करेक्ट पोजीशन पे आ जाएंगे जहाँ पे हमको एलिमेंट को इंसर्ट करना है, और यहाँ पे हम कर देंगे array J equal to temp. Okay, तो हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हमने उस एलिमेंट को स्टोर किया एक टेम्प्रेरी वेरिएबल में, फिर हम तब तक हम एलिमेंट्स को एक पोजीशन पीछे स्वैप करते गए जब तक हमको एक ऐसी पोजीशन नहीं मिल जाती जहाँ पे उसके पहले वाला एलिमेंट आइदर उससे छोटा होना चाहिए, हमारे टेम्प्रेरी टेम्प्रेरी से छोटा होना चाहिए, या फिर वो हम जीरो इंडेक्स तक पहुँच गए। ओके, तो यहाँ पे हम array J equal to temp कर रहे हैं, हमने हमारे एलिमेंट को एक करेक्ट पोजीशन पे इंसर्ट किया। ओके, इस कोड को रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा सॉर्टेड एरे प्रिंट हो रहा है। ओके, तो हमारी जो इनर लूप है वो आर टाइम्स चल रही है और हमारी आउटर लूप एन टाइम्स चल रही है। तो ये टोटल हमारा एन स्क्वायर कॉन्ट्रीब्यूट करेगा time complexity में। तो I hope कि आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम एक मोर एफिशिएंट algorithm स्टडी करने वाला है जिसका नाम है क्विक सॉर्ट। Thank you.